मतलब देखो, बड़ी मुश्किल से मैंने एक चोरी का हेलमेट लिया था, ठीक है, उस हेलमेट को भी पेल के रख दिया, वो भी किसने, किसी और ही टीम के बंदों ने, डीपी चला रहे। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान new PUBG the mobile game play video में, जिसमें यार तुम्हारे भाई को पकड़ के बहुत पीटा जाता है, ठीक है, हेलमेट हुलमेट फाड़ के फेंक देते बंदे, लेकिन मैं इतना ढीठ उसके बाद भी उन पर रस रूस करता हूं और उनकी पेटी बना के रख देता हूं। खैर वो सारे गलत सीन आगे होंगे, उसके साथ और भी ज्यादा गलत सीन होंगे और थोड़ी बहुत सस्ती स्नाइपिंग भी देखने को मिलेगी, लेकिन फिलहाल नोवो आ रखे हैं और मेरे पे दो सस्ती गने हैं। और मुझे नहीं पता ये अभी भी कैसे नॉक हो गया, ठीक है, क्योंकि मुझे लग नहीं रहा था मैं नॉक कर पाऊंगा किसी को भी यहाँ पे। खैर एक को नॉक कर ही दिया है, उसका दूसरा बंदा भी उधर ही कहीं बैठा है, तो मैं भी वहीं जाता हूं। और इसका टीममेट न जाने कहां से भैया एम फोर लेके आ जाता है, ठीक है, यहाँ गरीबी छाई पड़ी है भैया, ऊजी वेक्टर ये सब चला रहा हूं मैं, और हमारे भाई कतई एम फोर लेके आ गए होते हैं, है ना। ऊजी भी बढ़िया गन है यार, लेकिन मेरे पे ऊजी नहीं यूएमपी है ऊजी के बदले, जो कि आपको भी पता है मुझे भी पता है बहुत सस्ती गन है। खैर उस भाई की एम फोर ले लेते हैं हम और आगे बढ़ रहे हैं बाकी बंदों की पेटी बनाने के लिए। तो मैं इसी तलाश में होता हूँ, देख रहा होता हूँ कि भाई बंदे किधर हैं, और साथ ही साथ थोड़ी लूट भी चोरी कर लेता हूँ, है ना। देखो यार, अगर मुंह पे जाके बंदे की गोलियां खत्म हो गई तो जो पेटी बनेगी वो अलग लेवल पे होगी। खैर यहाँ पे मेरे पे महंगी बैरल और दूसरी सस्ती यूएमपी है, तो इसी से जुगाड़ भिड़ाना होगा। अब हमारे भाई क्या सोच के उस तरफ से आए यार, मेरे समझ के बिल्कुल पार है, बिल्कुल ओपन से चौड़ में आए थे भाई। और अब हमारे भाई बिल्कुल चोर में वापस जाएंगे लॉबी पे, क्योंकि यार मुझे नहीं लगता वो अपने टीम को स्पेक्टेट करेगा, क्योंकि यार उसके टीममेट यहाँ पे है नहीं जहां तक मुझे लग रहा है। भाई अकेले आए, पेलने की कोशिश की, ठिल गए खुद, और अब अगला गेम खेलेंगे या स्पेक्टेट करेंगे। खैर जो भी सीन हो, अपने को क्या, अपने पे अभी भी यूएमपी पड़ी है। देखो यार गोली है तो मैंने फेंका नहीं यूएमपी को अभी, और आगे की तरफ जा रहा हूं और इतने में ही उसी साइड की तरफ, नदी की तरफ मुझे एक और बंदा दिखता है, जो मेरे ख्याल से दूसरे नदी वाले बंदे को पेलना होता है।
बॉट नहीं है लम्हा।
अब पहले ये बंदा हमें लगता है कि भाई बोट है, ये बॉट है ये, क्योंकि भैया नदी के किनारे कोई बंदा क्यों जाएगा। तो हमें लगता है यार यहाँ पे कोई पानी के अंदर कोई बोट बैठा होगा, तो भाई उसे पेले होंगे।
पीछे? अबे इधर।
Enemies ahead!
जल्दी कर।
लेकिन यार पानी में बोट का तो पता नहीं, बंदा ज़रूर मिल जाता है कतई असली वाला, है ना? और वहाँ पे एक और बंदे की पेटी पड़ी होती है तो यार मेरे समझ के पार है कि भाई क्यों जाना है नदी किनारे? क्यों यार खतरा है नदी किनारे, पेटी बनती है नदी में, सीधा दूर रहना चाहिए नदी से। खैर यहाँ पे एक बंदा हम पे जहर फायरिंग देता है, उसके बाद गायब हो जाता है। और हमारे भाई फुट स्टेप कद्दू बराबर देते हैं, बिल्कुल ना के बराबर। तो यार आपको भी पता है, हमें भी पता है, भैया बंदा अंदर ही कैंपिंग बिछा के बैठा है। और एक मज़े की बात यह होती है कि ये अकेला बंदा नहीं बैठा है कैंप बिछा के, एक और हमारे भाई हैं और वो किधर हैं देखो आप।
है इधर।
अब ये दोनों बंदे यहाँ पे इस कदर बैठे होते हैं जैसे भैया शादी चल रही है यहाँ पे। होता है ना भाई, एक बंदा एक कुर्सी में बैठ के खाना पेल रहा है, दूसरा बंदा बगल वाली कुर्सी में बैठ के खाना पेल रहा है और भैया आवाज़ कोई भी नहीं करता। ठीक है मतलब मुझे लगता है यार एक ही बंदा है कैंपिंग कर रहा होगा यार, पता चलता है दो दो बैठे पड़े हैं यहाँ पे। खैर इन दोनों को नोक नूक कर दिया है और क्योंकि यार दोनों नोक हुए थे तो इनका कोई ना कोई बंदा कहीं और पे कैंपिंग कर रहा होगा या वो चौड़ में खेल रहा होगा। खैर जो भी हो यार, अपने को कद्दू कुछ नहीं पता, अपन पता लगाने की कोशिश कर रहा है और इतने में ही स्प्रे वगैरह पड़ता है मेरे पे पीछे से।
बंदा आ गया रैंप पे।
और हमारे भाई चला भी कतई महँगी गन रहे हैं, कतई एम सात छह दो, तो संभल के करना होगा सीन।
ले ले ले। पूरी स्क्वाड है। अबे जल्दी आजा जल्दी आजा।
और हमारे भाई की सिर्फ आधी हेल्थ बाकी होती है भाई, मैं डेड पैड रिवाइव का बटन पेल देता हूँ। और यार चिल्लाने की आवाज ऐसे आती है, मतलब होता है ना आप बस पे भगते हुए जाते हो, एक सीट पे बैठते हो, आपका दोस्त कतई निठल्ला पीछे से आ रहा होता है, कतई आलसी, आप बोलते हो भाई जल्दी आ जाओ कोई और बैठ जाएगा। तो ऐसी चीखने चिल्लाने की आवाज आती है, मैं बोलता हूँ भैया क्या ही हो गया। मतलब देखो ये अलाइव वगैरह जहां पे लिखा है ना भाई, वहां से मुझे कद्दू भी नहीं दिखता कि हेल्थ कितनी बची है। तो मैं सोच रहा था यार गन रिलोड कर लेता हूँ, है ना, आराम से देंगे यार, रिवाइव क्या है, हलवा है भाई, आराम से देते रहेंगे रिवाइव। लेकिन भाई फिर चिल्लाने की आवाज आती है, मैं समझ जाता हूँ भाई गलत सीन हो चुके हैं, तो बचा लेते हैं भाई को जैसे तैसे। और यार पेटी बनने से जैसे तैसे बचा है, तो यार इसी बात पे कतई लाइक के बटन को पेल के रख दो, नीला टैप कर दो बिल्कुल। अब देखो यहाँ पे भागम भाग क्यों चल रही है, तो सीन क्या होता है, आगे किसी दूर घर पे एक फ्लैट चली होती है, तो मैं तो उधर जा ही रहा होता हूँ, लेकिन ये गाड़ी भी उधर ही जाना चाह रही होती है। तो मैं स्प्रे वगैरह देता हूँ और मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन ये लोग आगे पे रुक गए हैं। तो मैं नेट करने की एक और बार नाकाम कोशिश करता हूँ।
और एक चीज मैंने देखी है आज तक कि यार नेट के मामले में मेरे अलावा हर एक बंदा जो भी पबजी खेलता है भैया खतरनाक होगा नेट के बारे में। तो मेरे दिमाग में यह आता है कि यार नेट करूंगा, ठीक है, लेकिन सामने वाला बंदा इतना खतरनाक भाई ने कुक करके फेंक भी दिया था नेट। तो यहाँ पे जैसे तैसे बचता हूं और पीछे देखो क्या हो रहा है।
बॉट है यार।
तो पीछे से भी फुट स्टेप आते हैं, मेरी होती है फट के चार। मैं बोलता हूँ यार ये तो खतरनाक है, कतई इन्होंने पीछे बंदा छोड़ रखा था। तो बाद में पता चलता है यार बॉट भाई आए हैं यार, मतलब सही है यार, जहां पे पंगे होंगे वहां पे बोटों को जरूर आना है, क्या ही बताएं भाई। और जब तक मैं बोट को पेलता हूं तब तक ये लोग फ्लैंक भी कर चुके हैं। अब पहले मुझे लगा था कि यार ये अकेला बंदा रुका है घर पे, लेकिन मैं गलत होता हूं, एक और भाई है इसका।
जा रहा हूँ।
और इस बंदे पे मैं पूरा प्री फायर देके भाई की सीधा पेटी बना देता हूं। मतलब देखो मुझे पता ही था यार फुट स्टेप दबा के आ रहे थे, जोन भी आ चुका था, मैं रिसक रुसक लेना नहीं चाहता था। तो मैंने बोला भैया गोली गाली लूट लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, मैं प्री फायर दूंगा। तो भाई आते मुखड़ा दिखाते हैं, आते भैया मुखड़ा दिखाते भाई को गोलियां लगनी चालू हो जाती है मेरी। तो इन दोनों को पेल दिया है, दो ही बंदे होते हैं यहाँ पे, कतई महंगे कपड़े थे यार, बालू वाले कपड़े यार, मेरे को क्यों नहीं मिलता ये सब। और उसके बाद मैं यहां आगे आता हूं जहां पे फ्लैट चली होती है। तो यार अब आप प्री फायर तो देख ही चुके थे और ये था गोली बर्बाद करना, ठीक है। प्री फायर में यार गोलियां बर्बाद होती हैं दो चार, उसके बाद बंदे की पेटी बनती है, लेकिन इसमें यार सिर्फ गोली बर्बाद होती है यार। इसके बाद मैं बोलता हूँ यार नहीं यहां से नहीं हो पाएगा, वो लोग सामने आएंगे नहीं बिल्कुल अब। तो मैं सोचता हूँ क्यों ना ऊपर पहाड़ी पे जाके इन्हें पेला जाए, और मैं अकेला नहीं होता जो ऐसी चीजें सोच रहा होता हूँ, क्योंकि एक और बंदा होता है यहाँ पे।
रुक गई। ग्रीन कंटेनर के पीछे।
बहाना टाइम। तो देखो मेरा बहाना क्या है, ध्यान से सुनना, ठीक है। यहाँ पे डिरॉप गिरा था, लेकिन मेरे दिमाग से ये बात निकल गई कि भाई डिरॉप गिरा है तो यार गने तो होंगी, है ना, ऐसा तो है नहीं वो लोग अभी भी वही यूएमपी हलवा वगैरह चलाएंगे, नहीं यार डिरॉप की गने होती है भाई पे। लेकिन देखो एक बंदे को नॉक कर देता हूं तो अपने को टाइम मिल चुका है लूट लाट करने का, ठीक है। और ये बग्गी वाला भाई मतलब बिल्कुल चौड़ में गाड़ी लाता है और सीधा पेड़ पे दे पटकता है।
ठीक है, मेरे को तो एक बार डर लग गया था भैया कहीं पेड़ पूड़ गिर ना जाए, इतनी तेजी से पेलता है वो गाड़ी को। तो देखो उन लोगों पे ए डब्ल्यू एम है और ग्रोजा हलवा पता नहीं क्या क्या होगा उन पे। तो एक बंदे को मैंने नॉक किया था, मुझे पता है वो लोग भी रिवाइव वगैरह पेलेंगे यहाँ पे। तो मैं जोन के अंदर आके उनका इंतजार करता हूँ। ठीक है, बिल्कुल इंतजार कर रहा हूँ। हेलमेट के नाम पे कद्दू कुछ नहीं है, लेकिन पंगे फिर भी लेने हैं। और मैं सही बता रहा हूँ यार, देखो अगर हेलमेट और वेस्ट नहीं है ना आप पे, तो आप इतने जल्दी नॉक होते हो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कब नॉक हो गए और कब आपकी पेटी बन गई।
आ जाओ।
अब ये बंदा गाड़ी इतने तेज भगाता है ना कि भाई पूछो मत, मतलब वो पिक्चर पुच्चर थी ना भाई कतई फास्ट एंड फ्यूचर यार, कुछ नहीं है उसके सामने। ये है बंदा, ये ये होना चाहिए अगली पिक्चर में।
वो रे वो रे। चलो भाई एम टू फोर नाइन। यार नहीं यार।
और यार यहाँ पे मुझे बहाना देने की जरूरत भी नहीं है, मतलब एक गोली में मैं नॉक हो जाता हूँ यार, मैं क्या ही कर सकता था, दो बंदे मैं पेल चुका था और ये एक बढ़िया बहाना हो गया। खैर वो सब छोड़ो, यहाँ पे मैं मजे ले रहा हूँ कि भाई सीन क्या चल रहा है। ठीक है, वो बंदा कतई एम टू फोर नाइन पटका रहा है, मुझे लगा यार मेरी तो वो पेटी बनाएगा, क्योंकि यार एम टू फोर नाइन वाले जब बंदे चलाते ना गोली, यार रुकती नहीं गोली, भाई कैसे रुकेगा भाई, सौ गोली है उस पर। लेकिन वो भाई हमारे भाई पे कतई गोलियां पेलता है ना, और यहाँ पे भैया फुटपाथ वाले सीन हो जाते हैं कतई गलत, जेल जूल ना जाना पड़े हमारे भाई को। खैर वो सब छोड़ो, अभी मैं जिंदा हूं और अभी मैं एक चीज दबा के लूटता हूं, वो है हेलमेट। ठीक है, क्योंकि भाई एम टू फोर नाइन की एक गोली में सीधा सर पे लगती है और तुम्हारा भाई धैड़ पैड़ चित पड़ जाता है जमीन पे। खैर अभी जिंदा है तो अभी हेलमेट भी है तो और पंगे लेने होंगे।
गाड़ी। भाई पूरे चार बंदे। पीछा कर।
अब देखो कुछ भी करो, लेकिन अगर आप दो ही बंदे हो तो एक भरी गाड़ी से पंगे मत लो। मतलब टाइम टू टाइम मैं लेता रहता हूं, लेकिन देखो यार सत्रह किल हो चुके हैं तो क्यों ना इन्हें तमीज से पेल लिया जाए। और टेंशन मतलब यार नहीं पेलेंगे तमीज से, बदतमीजी इधर पे भी होगी। तो पहले मैं सोचता हूं कि यार वो चार हैं हम दो, वो मेरे पे गाड़ी पेलने की कोशिश करेंगे, लेकिन वो लोग आगे वाले नीले घर पे रुकते हैं और मुझे नहीं पता कहां से वो एक दूसरी गाड़ी लेके आते हैं या दूसरी गाड़ी वाले बंदे आते हैं। खैर जो भी सीन होता है मैं सोच रहा होता हूं कि इन पे अब रस कर दिया जाए, है ना। नई गाड़ी गराज में पड़ी है, उठाता हूं और पेलता हूं इन्हें, है ना। फिर ऊपर से भी भैया कोई मिनी चौदह पटका रहा होता है तो उसे भी देखना होता है, और उतने में ही दोबारा गाड़ी की आवाज आती है और दोबारा चार बंदे आते हैं।
और ये लोग भाई मेरी फाड़ के रख देते बिल्कुल ही। मतलब मैं तो बिल्कुल अपने चौड़ में उस मिनी वाले को देख रहा हूँ तो जो पहाड़ी से गोली चला रहा होता है। ठीक है, अचानक से पीछे से गाड़ी आती है। जब मैं पीछे मुड़ता हूँ भाई मेरे मुँह के सामने गाड़ी, और उसके बाद एम टू फोर नाइन की आवाज़, यार सोचो क्या ही फटी होगी मेरी। तो डैमेज डूमेज देता हूँ मैं मैं घर के अंदर आ जाता हूँ, ठीपी पी ले रहा होता हूँ और गलत सीन होते हैं मेरे साथ फिर से। मतलब देखो बड़ी मुश्किल से मैंने एक चोरी का हेलमेट लिया था, ठीक है, उस हेलमेट को भी पेल के रख दिया, वो भी किसने, किसी और ही टीम के बंदों ने। डीपी चला रहे भैया, हेलमेट हेलमेट फोड़ के फेंक दिया, वेस्ट की भी ऐसी तैसी कर दी, और हेलमेट मुझे दोबारा मिलेगा नहीं तो दोबारा चोरी करना पड़ेगा। तो यार चोरी करने के लिए पेटियाँ बनानी होगी सामने वाले बंदों की। अब देखो तुम्हारे भाई पे हेलमेट नहीं है, ठीक है, हेलमेट क्यों उड़ा, छत पे रहने की वजह से, और मैं क्या कर रहा हूं, दोबारा छत पे जा रखा हूं, कतई ढीठ।
क्या करे?
खैर नेट नूट करने के बाद एक और बग्गी की आवाज आती है, ठीक है। तो सीन क्या होता है, असल में गाड़ी में बस तीन बंदे होते हैं और ये बग्गी वाला बंदा न जाने कहां पे सो के गत्ते फूक के बैठा होता है, और जब होश आती है तो यार ये बग्गी घुमा रहा है हमारे आर पार। तो करना क्या है यार, पकड़ते हैं बग्गी वाले को और हाँ छत से ही पेलेंगे। तो एक बंदे के मैं आधी गोलियां पेलता हूं और दोबारा से बग्गी आती है हम पे।
वो बग्गी वाला
अब ये सस्ते नशे नहीं है तो क्या है, ठीक है, मतलब बंदा बग्गी घुमाए जा रहा है, उसके बाद ऐसी जगह पे रोकता है जहां से मैं पेटी बना सकता हूं उसकी सीधा।
चले लेफ़्ट पे।
और यार चौड़ हो तो इस बंदे की तरह हो, नहीं तो ना हो चौड़, ठीक है। मतलब पहले मुझे लग रहा था यार ये बंदा मतलब सामने आ रहा है ताकि मैं गोली चलाऊं और इसका टीममेट हमें पेलेगा, लेकिन यार उस बंदे की अपनी चौड़ होती है, वो बंदा बिल्कुल ओपन में खड़े होकर नेट करने की कोशिश करता है।
लास्ट है। आ जाओ। इधर है शायद। किधर है? What the fuck?
और ये जो चीज यहाँ पे हुआ ना यार, आपने भी कभी ना कभी जरूर किया होगा। मतलब आपका टीममेट कहते हैं नोक पड़ा होता है साइड में, बिल्कुल भाई को केडी की बहुत ही परवाह होती है, है ना। चौड़ में जाके भाई नोक तो हो जाते हैं, लेकिन परवाह होती है भाई को केडी की।
तो यार बंदा बोलता है कि भाई कुछ भी हो हाथ ना छोड़ियो, ठीक है, रिवाइव कर यार, अरे कोई नहीं आगे से निकल लेगा वो, तुम रिवाइव मत छोड़ो। तो मेरे ख्याल से वो नोक बंदा भी वही बोल रहा होगा, है ना, कि यार रिवाइव मत छोड़ना भाई, यार ये तो ये बंदा नशे में है, ये आगे जाएगा नहीं देखेगा हमें। तो बंदा रिवाइव कर रहा होता है, लेकिन वो समझ जाता है यार नहीं भाई छोड़ना ही पड़ेगा। और भाई रिवाइव छोड़ के गोली चलाते हैं जब तक यार मैं देखता हूँ अच्छा यहाँ पे रिवाइव रिवाइव खेला जा रहा है, तो उसकी भी पेटी बन जाती है। तो तुम्हारा भाई ढीठ होने के कारण दोबारा बगैर हेलमेट रश करता है और यार फिर से बच के निकल लेता है। भाई किस्मत तगड़ी चल रही है कतई। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई डेली रिहो टीवी पे स्ट्रीम वगैरह करता है रात के नौ बजे से, और वहां पे अभी पोको का गिव अवे चल रहा है कतई। तो यार भाई को फॉलो करना मत भूलना, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी। और उसी के साथ मैं आ गया हूं अपनी ए डब्ल्यू एम उठा के। और यार जहां तक मुझे पता है ये वही लोग होते हैं जिन्होंने मेरे हेलमेट की ऐसी तैसी की थी, है ना। मतलब वहां पे मैं आराम से आगे ठीपी पी ले रहा हूं तो ये लोग पीछे से आते हैं और मेरे पे धड़ पे डीपी डूपी पेल देते हैं, है ना। तो यार मेरा हेलमेट उड़ाया होता है और मुझे नहीं लगता उसका हेलमेट बचा होगा उस बंदे का, कतई हेलमेट की ऐसी तैसी हो गई होगी या थोड़ा सा बचा भी होगा तो सही है यार। लेकिन सीन क्या है हमें कद्दू भी नहीं पता वहां पे कितने बंदे हैं। और यार अभी एक नॉक किया था वो भी रिवाइव हो चुका होगा। तो मैं बोलता हूँ भैया अभी रस करेंगे तो पेटी भी बन सकती है, क्योंकि देखो सर्कल काफी छोटा हो गया है और बाकी बंदे किधर हैं हमें वो भी नहीं पता। तो मैं बोलता हूँ क्यों ना इन्हें दोबारा नॉक किया जाए, बदला पूरा किया जाए अपना। और यार जिस हिसाब से वो बंदे ऊपर की साइड देख रहे हैं ना, मैं समझ जाता हूँ यार पहाड़ पे भी बंदे बैठे हैं तो उन्हें भी पेलेंगे बिल्कुल ही। तो दो बंदों के मैं हेलमेट फोड़ चुका हूं यहाँ पे, बाकी बंदे को डैमेज डूमेज दे दिया है, लेकिन यार अभी तक कोई सीन नहीं बन रहा है रस करने का, क्योंकि वहां पे रस करूंगा ना मैं जब, जो ऊपर पहाड़ी पे बंदे बैठे हैं ना यार, वो लोग हम पे इस कदर टूट पड़ेंगे जिस कदर यार शादी में खाने पे टूट पड़ते हैं लोग, है ना। तो यार मैं नहीं चाहता यार इतना आगे आके मेरी पेटी बने, तो मैं स्नाइपिंग करता हूं। तो यहाँ पे असल में मेरे पे ए डब्ल्यू एम की 40 से ज्यादा गोली होती है, ठीक है, सारी बर्बाद कर करके 30 पे ले आता हूं मैं, क्योंकि देखो यार वो लोग रिज रुज में बैठे होते हैं और आपको पता है यार रिज ग्लिच कतई जहर होता है PUBG Mobile में। मतलब आपको लगेगा बंदा है, आप उसके सर पे रखोगे, गोली का बटन दबाओगे और उसके बाद आपकी गोली बर्बाद होगी, क्योंकि बंदा असल में रिज के पीछे होता है। लेकिन यार एक बंदे को हेडशॉट चिपका ही देता हूं मैं, तो बोलता हूं यार क्यों ना इन पे रस किया जाए, क्योंकि देखो यार घर वाले थर्ड पार्टी करेंगे हमें भी पता है, लेकिन वही बात है यार डर के आगे पेटी है, अपनी भी हो सकती है कभी कभी और बाकी बंदों की भी।
हाँ आ रही है मुझे। इस सपरे के बाद मुझे बहुत सारा मारी है, लेकिन यार ढीठ होने के कारण रुकेंगे नहीं हम।
अबे इधर अच्छा। ओ भाई। आ जाओ आ जाओ। ओए आ जाओ बे। आ जाओ आ जाओ इधर आ जाओ।
तो जिनका इंतज़ार था वो लोग आ चुके हैं, कार वाली स्क्वाड। और यार यहाँ पे मज़े की बात यह होती है कि इन बंदों पे कुछ पे हेलमेट ही नहीं है। और हाँ यार सही समझे आप, इनका हेलमेट अपन लोग पहले ही उड़ा चुके हैं, तो बदला पूरा हो जाता है।
ना ना नहीं मालूम नहीं।
और ये गिल्ली सूट वाला बंदा जहाँ तक मुझे पता है रिवाइव हो रहा होता है, तो मैं बोलता हूँ यार ऐसे नहीं होता, यहाँ पे उसकी पेटी बनाता हूँ और बस एक बंदा बाकी है अब। और यार जिस हिसाब से, जिस ढीठता से मैं ये मैच खेला हूं ना, मुझे लग नहीं रहा था कि भाई चिकन होगा जिंदगी में। मतलब भैया हेलमेट नहीं है फिर भी रस कर रहे हैं, बंदों पे डिरोप की गन है फिर भी सपरे दे रहे हैं, दोबारा से सामने चार बंदे बैठे पड़े हैं फिर से हेलमेट नहीं है फिर भी रस कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी यार चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं पेला तो यार यही टाइम है, यही मौका है, पेल के रख दो यार लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार सब्सक्राइब करो अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो दबा दो उस बटन को भी। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। कल मिलते हैं, बाय।